नमस्कार, मैं R K Saxena, mastermind coaching Rewa, Madhya Pradesh. और आज हम बात कर रहे हैं सिविल जज मध्य प्रदेश, सिविल जज 2022, जिसका एग्ज़ाम आपका 14 जनवरी 2024 को होना है। और जो मध्य प्रदेश में सिविल जज भर्ती नियम है उसमें हाल में ही जो संशोधन किए गए हैं तो उनसे लेकर के काफ़ी मामले आपके जो है वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में अभ्यर्थी लोग दायर कर रहे हैं, लगा रहे हैं, क्योंकि ये भर्ती नियम को लेकर के कई अभ्यर्थी जो है वो इस परीक्षा से वंचित हो रहे हैं और काफ़ी कड़े नियम हैं। तो हम जो लोग नहीं जानते उनके लिए हम नियम की बात कर लें तो पहला ये नियम है कि जो फ्रेश लॉ उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं तो उनके लिए सत्तर परसेंट तीनों ईयर में लाना आवश्यक है। और ये भी ज़रूरी है कि किसी भी ईयर में या किसी भी पेपर में उन्होंने पूरक परीक्षा पास ना की हो, माने कि पहले ही बार में फ्रेश एग्ज़ाम निकाला हो। तो इस नियम को लेकर के भी काफ़ी रोष है अभ्यर्थियों में कि सत्तर परसेंट कभी-कभी नहीं मिल पाते हैं, कुछ कम नंबर रह जाते हैं, या सत्तर परसेंट हमको मिल भी गए तो किसी पेपर में हमारे किसी कारण से उसमें हो सकता हम पूरक आ जाएं। तो एक नियम ये है। और इस तरह से काफ़ी मात्रा में जो फ्रेश लॉ उत्तीर्ण किए हुए अभ्यर्थी फार्म नहीं भर पा रहे हैं। एक नियम आपका ये है कि यदि वो शर्त पूरी नहीं करते हैं ये सत्तर परसेंट वाली, तो ये आवश्यक है कि उन्होंने तीन वर्ष तक की जो है वो प्रैक्टिस की हो या उनके पास जो है वकालत वगैरह का अनुभव हो। तो इसमें भी एक नियम था, नियम था ही कहेंगे हम, क्योंकि इसको शिथिल किया है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने। तो वो नियम ये था कि अब अगर तीन वर्ष का जो वकालतनामा वो अपना अनुभव लगाते हैं तो उसमें ये ज़रूरी था कि पर ईयर आपके जो है छः पेशियाँ या आर्डर कॉपी सबूत के रूप में देने की बाध्यता थी। तो इस नियम को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने जो है वो शिथिल कर दिया है। लेकिन जो अन्य नियम है, सत्तर परसेंट नियम है, एंटीकेटी नियम है, उसको इन्होंने जो है वो शिथिल नहीं किया है हाई कोर्ट ने। और यहाँ पे उल्लेखनीय है कि ये नियम काफ़ी अभ्यर्थियों में रोष है इस नियमों को लेकर के, और ये मामला आपका जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा है मामला ये। और जल्दी कोई ना कोई इसमें निर्णय लेने की बात की मांग की गई है, क्योंकि जो फार्म भरने की डेट है, वैकेंसी आई हुई है मध्य प्रदेश सिविल जज 2022 की, और फार्म भरने की जो अंतिम डेट है वो है आपकी 18 दिसंबर, तो निकट ही डेट है। तो यदि इसमें मामलों में कोई फैसला नहीं आता है तो बहुत सारे अभ्यर्थी जो है वो फार्म भरने से वंचित रह जाएंगे। तो काफ़ी केस जा रहे हैं न्यायालय में, मैं लगभग हर केस के बारे में चर्चा कर रहा हूँ। तो यदि आप सिविल जज परीक्षा दे रहे हैं या सिविल जज की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी ये उपयोगी उपयोगी है, क्योंकि हर तरह का अपडेट मैं इसमें देने वाला हूँ। और एक जिस तरह से कुछ जानकारियाँ मिल रही हैं कि mpadpo 2022 की भी जो है वैकेंसी शीघ्र ही आने वाली है। तो कितने पद होंगे, कब तक आएंगी, थोड़ा सा भी ये स्पष्ट नहीं है, लेकिन आने वाली हैं। तो यदि आप इस चैनल में नए हैं, पहली बार हैं, यद्यपि ये अखबार की न्यूज़ है, आज का अखबार है और आज आपकी 15 दिसंबर 2023 है, तो बहुत सारे लोग इस तरफ ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो इसी उद्देश्य से मैं ये वीडियो बनाया हूँ और निरंतर जो भी इसमें अपडेट आता है तो मैं आपको देता रहूँगा। तो जो नए लोग हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें अन्य एग्जामों के अलावा सीजे एडीपीओ जो मध्य प्रदेश में होते हैं या अन्य अपने जो पड़ोसी स्टेट हैं उनकी वैकेंसियों के बारे में भी हम इसमें जो है वो निरंतर जो भी वैकेंसी आती है या उसमें कोई अपडेट आता है तो मैं देता रहता हूँ। तो चलिए अपनी बात ख़त्म करता हूँ। आगे भी जो भी अपडेट आएगा, हाई कोर्ट में मामला है, सुप्रीम कोर्ट भी पहुँच गया है मामला, तो जो भी कोई नवीन स्थिति बनती है, नवीन अपडेट आता है तो मैं आपको बताने का पूरा प्रयास करूंगा। तो जो नए लोग हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। R K Saxena, mastermind coaching, Rewa, Madhya Pradesh. नमस्कार, धन्यवाद।